अगर आपके पास Kotak Mahindra Bank का खाता है तो आप Kotak Mahindra Bank के मोबाइल बैंकिंग को यूज कर सकते हैं। तो चलिए मैं आपको इस वीडियो में कंप्लीट प्रोसेस बताने वाला हूं। Kotak Mahindra Bank का मोबाइल बैंकिंग को इस्तेमाल करने के लिए आपको प्ले स्टोर पे आ जाना है और प्ले स्टोर पे आपको टाइप करना है Kotak Mahindra Bank. जैसे ही आप टाइप करेंगे तो आपको Kotak Mahindra Bank के एप्लीकेशन आ जाएंगे। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं Kotak 811, तो यहाँ से आप यूपीआई पेमेंट भी कर सकते हैं। इसे आप इंस्टॉल कर लीजिएगा। इंस्टॉल करने के बाद आप इसे ओपन कर सकते हैं। ओपन करने के बाद अलाउ वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे ताकि आप परमिशन दे देंगे। परमिशन देने के बाद यहाँ पे I accept वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। इसके बाद क्लिक here to login पे आप क्लिक कर देंगे। तो चलिए हम यहाँ पे क्लिक कर देते हैं। उसके बाद yes send secure SMS now पे आप क्लिक कर देंगे तो आपके सिम को वेरिफिकेशन किया जाएगा। तो फिर से चलिए हम सेंड सिक्योर एसएमएस now पे क्लिक कर देंगे और अलाउ वाले ऑप्शन पे हम क्लिक कर देंगे। इसके बाद Kotak Mahindra Bank अकाउंट के साथ जो भी आपका मोबाइल नंबर जुड़ा हुआ है उस सिम पे आप क्लिक कर देंगे। तो चलिए हम यहाँ पे सिम टू पे क्लिक कर देते हैं। उसके बाद ओके वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे तो आपके सिम को वेरिफिकेशन किया जा रहा है। तो यहाँ पे देख सकते हैं आपका वेरिफिकेशन हो चुका है। कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे आप क्लिक कर देंगे। तो जैसे ही कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो इस पेज को ऊपर करेंगे। ऊपर करने के बाद गो इट वाले ऑप्शन पे आप क्लिक कर देंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं पर्सनल डिटेल के साथ भी आप यहाँ पे लॉगिन कर सकते हैं, डेबिट कार्ड के साथ भी लॉगिन कर सकते हैं, नेट बैंकिंग के भी द्वारा आप लॉगिन कर सकते हैं। तो सबसे सिंपल प्रोसेस है पर्सनल डिटेल। तो पर्सनल डिटेल पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप अपना मदर का नाम इंटर करेंगे। इसके बाद यहाँ पे पैन कार्ड नंबर इंटर करेंगे अपना वाला, और जो भी आपका डेट ऑफ बर्थ है वो यहाँ पे दे देंगे। इसके बाद सबमिट वाले बटन पे आपको क्लिक कर देना है। तो चलिए सारा डिटेल हम यहाँ पे इंटर कर दिए हैं और सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद सिक्स डिजिट का आपको एम पिन सेलेक्ट करना है ताकि आप बार बार जो है इसी एम पिन से लॉगिन कर पाएंगे। तो चलिए हम यहाँ पे फिर से कंफर्मेशन पे वही एम पिन यहाँ पे दे देंगे सिक्स डिजिट का। इसके बाद यहाँ पे वेरीफाई हो जाएगा तो आप ओके वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। ऐसा करने के बाद यहाँ पे आपको फ़ोटो भी बताया जाएगा, आप यहाँ पे चाहे तो सिलेक्ट कर सकते हैं, नहीं तो नेक्स्ट वाले बटन पे क्लिक कर देंगे। आप चाहे तो फिंगरप्रिंट भी लगा सकते हैं सिक्योरिटी के लिए। तो यहाँ पे हम जो है फिंगरप्रिंट लगा देते हैं I agree वाले ऑप्शन पे क्लिक करके। तो यहाँ पे ओके वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप अपना जो है फिंगर देंगे अपने फिंगरप्रिंट के सेंसर पे, तो आपका यहाँ पे फिंगर लग जाएगा। आप फिंगर से भी ओपन कर सकते हैं और आप जो है एम पिन से भी ओपन कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपका मोबाइल बैंकिंग जो है चालू हो चुका है। तो फिर से Kotak Mahindra Bank एप्लीकेशन को ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद आप फिंगरप्रिंट दे के भी लॉगिन कर सकते हैं, एम पिन दे के भी आप लॉगिन कर सकते हैं। लॉगिन करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं आपका जो है मोबाइल बैंकिंग ओपन हो जाएगा। ओपन होने के बाद यहाँ पे अगर आप डेबिट कार्ड देखना है तो Kotak 811 पे आप क्लिक करेंगे तो आपका डेबिट कार्ड दिखाया जाएगा। इसके बाद यहाँ पे आपको सारे फैसिलिटी और फीचर भी मिल जाते हैं। तो इस तरह से आप यहाँ पे जो है Kotak Mahindra Bank में रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, लॉगिन कर सकते हैं।